जटाटवी गलस जुला प्रभाहपा वितस्तले गलेवलं वलं वितंबु जंगतुं गमालिकां। डमद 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 डमन निडा दवड़्ड दमरवयम चकारशंद तानवं तनू दिना शिवाशिवम। जब दैवी सक्तियां अपना आशिरवाद देने लगती है, जब दैवी सक्तियों के कृपा आपके उपर होने लगती है, जब दैवी सक्तियां आपको आवास दिलाने लगती है, तो आप समझ जाएगा कि घर में आपके निश्चिती इश्वर का बास है, भगवान का बास है, भगवान जब आपके घर में वास करते हैं तो संकेत भी देते हैं तो ऐसे कौन से संकेत होते हैं जिनके माध्यम से हम ये समझ सकते हैं जान सकते हैं कि हमारे घर में इश्वर का वास है तो पहला संकेत होता है कि घर में महमानों का लगात आराते रहना जैसे एक महमान गए फिर कुछ दिन बाद दूसरे आ गए फिर कुछ दिन बाद तीसरे आ गए और उन महमान लोगों को जो गेश्ट आप के आँ आते हैं उनका आप बहुत तहे दिल से स्वागत करते हैं उनके लिए आप तरह तरह के पकवान बनाते हैं, उनके लिए आप बहा से मिठाईयां लेके आते हैं, कहने का अर्थी है कि आप उनकी सेवा करने में कोई कमी नहीं रखते हैं, आप भेदभाव नहीं करते हैं, अगर आपके अंदर भेदभाव की भावना नहीं है, तो निश्रित ही आपके घर में भगवान का वास है, तो पहला संकेत यह हो गया, दूसरा संकेत होता है आपकी कि किचन में अगर कुछ भी बनता है आपने महसूस किया होगा कि कोई-कोई घर ऐसे होते हैं जहां पर कुछ भी बनता है तो स्वादिष्ट ही बनता है चाहे उसमें मसाले पड़े हों या जादा मसाले ना पड़े हों कम ही पड़े हों लेकिन कुछ भी बनेगा तो बहुत अच जैसे किसी किसे के घर के आपने चाय पी होगी तो बहुत अच्छी बनती है तो अगर आपके किचन में आपके घर में खाना स्वादिष्ट बनता है लोग उसकी तारीफ करते हैं तो आप इस बात को समझेगा कि आपके घर में इश्वर का वास है इश्वर की अन्भूती और इस्वर का आपास हर किसी को नहीं होता है इस्वर की अन्भूती इस्वर का आपास वो व्यक्ति ही कर सकते हैं जो नित्य पूजा से जुड़े रहते हैं नित्य मंत्र जब से जुड़े रहते हैं उन्हें भगवान का आपास होने लगता है और उन्हें संकेद भी समझाने लगते हैं जो व्यक्ति पूजा पाट से नहीं जुड़े होते हैं जो व्यक्ति मंत्रजब से नहीं जुड़े होते हैं उन्हें थोड़ा आभास होने में समय लगता है या वो इन सक्तियों को नहीं समझ पाते हैं कि ये उनकी क्रपा से ऐसा उनके साथ में घटित हो रहा है य आप लोगों के प्रती अच्छा सोचते हैं, किसी वियक्ति को आप बड़ा नहीं समझते हैं, किसी वियक्ति को आप छोटा नहीं समझते हैं, सभी को समान रूप से अगर आप उनके साथ में बैवार करते हैं, सभी के लिए अच्छा सोचने का कार करते हैं, अच्छा करने का क क्योंकि जहां पे इश्वर रहते हैं, जहां पे भी भगवान रहते हैं, जहां पे वो द्यवी सक्तियां रहते हैं, जिने आप पूझते हैं, वहां पे कभी कुछ गलत होई ही नहीं सकता है, वहां पे किसी व्यक्ति के लिए कोई गलत सोच ही नहीं सकता है, क्योंकि जहां पे भगवान होता है और सभी देवी देवता मौझूद होते हैं अगर हम उनको बहुत ही भाव से बहुत ही स्रध्धा पूर्वक उनको पूछते हैं तो वो मौझूद होते हैं वहाँ पे जहां हम उनको कुछ भी अर्पित करते हैं चाहें वो आप भोग अर्पित करें चाहें ध भूप, दीप, कुछ भी अर्पित करें, तो वो अपनी उफस्तिती दिखाते हैं, दरसाते हैं, आभास कराते हैं, और ये उनको ही आभास हो पाता है, जो नित्य पूजा से जुड़े रहते हैं, जिनके अंदर अध्यात्मिक बल धीरे-धीरे करके बढ़ जाता है, जिनकी ज माग में कोई विक्रती होगी ही नहीं, क्योंकि जब विक्रती होगी तो दैवी सक्तियां आएंगी ही नहीं, जहां विक्रती होती हैं, वहां दैवी सक्तियां नहीं आती हैं, विक्रती का अर्थ है कि अगर आप बुरा सोचते हैं, आपके मन में गंदे विचार रहते हैं, आप पूजा के समय तो अच्छे बने रहते हैं, उसके बाद में आपका बैवार गलत हो जाता है, आप लोगों को परिसान करने लगते हैं, लोगों को फसा के रखते हैं बिना मतलब में, तो कहीं न कहीं आपके साथ में इस्वर का आश्रवात नहीं होता है, क्योंकि आपके अजर इतने गलत विचार आ रहे हैं, तो वो इस्वर का संकेत नहीं होता है, लेकिन वहीं अगर आप लोगों की मदद करना शुरू कर देते हैं, लोगों के लिए अच्छे कार करते हैं, लोगों के लिए अपने अपने असाब से आप उनके लिए जो कर पाते हैं, आप आपको चारों तरब एक खुस्बू जैसा माहौल मिलेगा आपको एक अच्छी सुगंद घर में चारों तरब मिलती रहेगी जहां भी आप जाएंगे ऐसा लगेगा कि कुछ महकरा है कुछ अच्छी से सुगंद आ रही है तो ये भी एक संकेत होता है कि भगवान या देवी देवताओं का वास आपके घर में हैं और उसके बाद में क्या होता है कि आपके जो घर के बिगड़े हुए कार हैं वो बनना सुरू हो जाते हैं आपके जीवन में रुकी हुई गाड़ी चलने लगती है आपके जीवन में कुछ परिसानिया होती है वो धीरे धीरे करके दूर होने लगती है क्योंकि जहां दैवी सकतियां आती हैं वहां से परिसानिया दूर हटने लगती है वहां से नक सोचते हैं कि हम इसे कैसे प्रसन्न कर दें अगर आपके मन में इस प्रकार का विचार आता है कि आप यह सोचते हैं कि हम इसे कैसे प्रसन्न कर दें इसे कैसे खुस कर दें चाहें वो आपके परवार का व्यक्ति हो चाहें वो बाहर का व्यक्ति हो तो निश्चित ही आपके घर में इश्वर का बास है निश्चित ही आपके घर में भगवान का बास है भगवान कहते हैं ना हर जगह है लेकिन आभास उनको ही हो पाता है जो नित्य पूजा से जोड़े रहते हैं नित्य मंत्र जब से जोड़े रहते हैं सबसे बड़ी बात यह है कि उनके कर्म पवित्र हो तब तक के लिए जैए श्रीकरशना